जय हिंद दोस्तों, मैं सूरज चौहान इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट से मैं आप लोगों के बीच बी डबल ई का पहला चैप्टर की कुछ टॉपिक आप लोगों के बीच लाया हूँ। इसे आज हम सबसे पहले टॉपिक पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक। इलेक्ट्रिक होता क्या है या विद्युत धारा होती क्या है, इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, विद इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है, Potential difference क्या होता है। तो आज हम सबसे पहले शुरू करते हैं विद्युत धारा यानी इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी जैसा कि हम देख रहे हैं, विद्युत आवेश के प्रवाह दर को विद्युत धारा कहते हैं। यानी सिंपली से दिख रहा है, विद्युत आवेश के प्रवाह दर को विद्युत धारा कहते हैं। I is equal to Q upon T। जैसा कि किसी कंडक्टर में किसी कंडक्टर में एक सेकेंड में कितने इलेक्ट्रॉन कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं, वो क्या कहलाता है हमारा इलेक्ट्रिसिटी यानी electric current. ठीक है, ये जैसे कि जहाँ पे हमारा क्यू है और टी जो हमारा समय है। मान लीजिए किसी पाइपलाइन में पानी का फ्लो हो रहा है, ठीक है, जब पाइपलाइन में पानी का फ्लो हो रहा है तो उसमें पानी हमारा जो इलेक्ट्रॉन हो गया, ठीक है, और एक सेकेंड में जो पानी फ्लो हो रहा है उस पाइपलाइन के थ्रू, वो हमारा क्या हो गया, समय हो गया, समय हो गया। एक सेकेंड में जो फ्लो हो रहा है वो इलेक्ट्रॉन हो गया, और जो फ्लो होके गया है वो वो करंट कहलाता है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे। तो आइए बताते हैं, क्यू जो हमारा आवेश है इसको हम लेते हैं वन कूलम, और टी जो हमारा समय है उसे भी लेते हैं वन सेकेंड। अगर इनको हम डिवाइड करते हैं तो ये आई आया था वन एम्पियर, यानी कि I is equal to Q upon T, यानी कि एक एम्पियर धारा बराबर है एक कूलम बटा एक सेकेंड। यानी एक सेकेंड में जो आवेश फ्लो हो रहा है किसी कंडक्टर में वो क्या होती है हमारी, वो वन एम्पियर धारा कहलाती है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। सेकंड टॉपिक हमारा विद्युत परिपथ यानी इलेक्ट्रिक सर्किट, इलेक्ट्रिक सर्किट परिपथ, परिपथ, इससे हमें साफ साफ जाहिर हो रहा है कि कोई पथ है, कोई रास्ता है जिसपे जिसपे कुछ चीज़ें बनी हुई हैं, ठीक है। विद्युत धारा का सतत एवं बंद पथ विद्युत परिपथ कहलाता है। विद्युत धारा का सतत एवं यानी कॉन्टिन्यूअस एवं बंद पथ विद्युत परिपथ कहलाता है। जैसे मान लेते हैं, जैसे एक विद्युत परिपथ में क्या क्या होता है, चालक तार होता है, बैटरी होती है, स्विच होता है, बल्ब होता है, आदि जुड़े होते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये रहा, सिंपली देख लेते हैं हम, ये बैटरी का पॉजिटिव सिरा और नेगेटिव सिरा है। अगर बैट बैटरी के बैटरी का जो करंट सर्किट लूप बन रहा है, देखिए सर्किट पूरा जुड़ा हुआ है एक तरह से। यहाँ इसमें बोला गया है विद्युत धारा का सतत एवं बंद पथ, ये बंद पथ हो गया हमारा, क्या कहलाता है, विद्युत परिपथ कहलाता है, ठीक है। आखिर विद्युत धारा का प्रवाह होता कैसे? इसमें कहा गया है किसी बंद पथ में विद्युत धारा का प्रवाह का पथ सतत वो भी कंटिन्यूअस, ठीक है। तो विद्युत धारा का प्रवाह होता कैसे, आइए जानने के लिए हम आगे बढ़ते हैं। तो इसके लिए हमें जानना होगा विद्युत विभवांतर यानी potential difference. विद्युत विभवांतर, विद्युत विभवांतर से हमें ये क्लियर हो रहा है विद्युत का विभवांतर यानी इलेक्ट्रिक का उसके जो विद्युत विभवांतर यानी विभवांतर दो या दो या दो से अधिक विभवों के अंतर को विभवांतर कहते हैं। सिंपली दिख रहा है, इसलिए आइए हम जानते हैं किसी धारावाही परिपथ में एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया जाने वाला कार्य क्या कहलाता है, विद्युत विभवांतर। यानी देखिए ये एक पॉइंट है, ये बी पॉइंट है। अब यहाँ से यहाँ तक ले जाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है, Potential difference. और हमारा कार्य क्या हो रहा है, यानी हमें तो आवेश ले जाना है, यानी चार्ज को यहाँ से यहाँ तक चार्ज को कैरी करके ले जाया जा रहा है। और क्या कार्य हो रहा है, डब्ल्यू हमारा कार्य हो रहा है, ठीक है।
आइए जानते हैं कि आखिर करंट फ्लो कैसे होता है। मान लीजिए potential difference, अब ये बिंदु है, इस बिंदु के बीच जो कार्य हो रहा है, अब इसी तरह ये करंट यहाँ पे है, ये सारे इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं खूब बहुत सारे, ठीक है। तो जब यहाँ से वोल्टेज, वोल्टेज धक्का देता है और जो उसके, उसके मतलब धक्का दे, धक्के, धक्का देने से जो कार्य होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है, जूल कार्य हो रहा है। और कूलाम आवेश जो है, आवेश, आवेश हमारा क्या होता है, करंट होता है एक तरह से, उसको पुश करता है, ठीक है, तो हमारा धारा का फ्लो होने लगता है। यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है, वोल्ट। यदि उसके लिए हम डब्लू जूल जो कार्य हो रहा है उसको एक जूल ले लेते हैं, क्यू आवेश जो हमारा यहाँ से यहाँ तक फ्लो हो रहा है उसको वन कूलम ले लेते हैं। अगर डिवाइड करते हैं तो क्या आएगा, वन आ जाएगा, यानी वन वोल्ट। यानी किसी सर्किट में एक जूल का एक कूलम आवेश फ्लो कराने के लिए एक जूल कार्य करना पड़ता है, वो किसके बराबर होता है, एक वोल्ट के। समझे दोस्तों।